दोस्तों, क्या कोई ऐसी औषधि हो सकती है जिस औषधि को लेने से जीवन में कभी कोई रोग ना हो और वो हमारे पूरे शरीर पर कार्य कर जाए? तो आपको बता दें कि ऐसी औषधि नहीं हो सकती है कि जो एक औषधि मात्र लेने से हर बीमारी को वह कार्य करे, हर बीमारी को ठीक करे, हर बीमारी से बचाए, ऐसी औषधि नहीं हो सकती है। पर दोस्तों, एक ऐसा तरीका है, एक ऐसा उपाय है जिससे हम जीवन भर हर बीमारी से दूर रह सकते हैं, बच सकते हैं। निश्चित रूप से ऐसा तरीका है आपको जो हर एक समस्या, हर एक बीमारी से बचा सकता है। दोस्तों, आज की कहानी इसी शीर्षक पर है, तो इसलिए आज की इस वीडियो को पूरे ध्यान से सुने और अगर आप चाहते हैं कि आपको भी कोई बीमारी ना हो, तो आपको कोई रोग ना हो, जिंदगी में शारीरिक कोई समस्या ना आए, तो इस कहानी को आपको अंत तक ध्यानपूर्वक जरूर सुनना होगा और समझना होगा। इस कहानी में से आपकी उम्र थम सी जाएगी, आपको कोई बीमारी नहीं होगी, आपको पेट से संबंधित कोई भी बीमारी नहीं होगी, या यूं कहें कि आपको कोई बीमारी छू भी नहीं सक पाएगी। तो दोस्तों, मेरा फिर से एक अनुरोध है, इस कहानी को अंत तक जरूर सुनें, इस कहानी में अंत तक जरूर बने रहें। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। इससे पहले आप वीडियो को खो जाएं, हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एक बार एक आदमी जो हमेशा बहुत बीमार रहता था, वह एक दिन आयुर्वेद के बहुत बड़े गुरुजी के पास जाता है और गुरुदेव से पूछता है कि हे गुरुदेव, क्या कोई ऐसी औषधि है? यदि है तो मुझे बताइए जो कि एक ही औषधि से रोगों का खत्म हो जाए। यदि ऐसा कोई औषधि है तो मुझे बताइए कि मैं अपनी शारीरिक समस्या से, रोगों से, बीमारियों से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। तब गुरुदेव बोले, अगर तुमने ये पूछा होता कि क्या कोई ऐसी उपाय है जिन्हें करने से सारे रोग खत्म हो जाएंगे, तो मैं कहता हाँ ऐसा उपाय है, पर एक ही औषधि से अनेक रोगों में, बीमारियों में काम करे ऐसी कोई औषधि बनी ही नहीं है, पर एक ऐसा उपाय है। तब वह व्यक्ति बोला, ठीक है गुरुजी, आप वो उपाय के बारे में हमें बताने का कष्ट करें। तब वो गुरुदेव बोले, आज मैं तुमको यह बताऊंगा कि हम कैसे अपने पूरे स्वास्थ्य को ठीक रख सकते हैं और शरीर के कोई भी कितनी भयानक बीमारी से बच सकते हैं। तो ये तरीका है अपने शरीर की प्रकृति को समझना।
अपने शरीर की प्रकृति को हमेशा संतुलित रखना। इससे आपका बल भी बढ़ेगा, सौंदर्य भी बढ़ेगा। हर प्रकार से आपको इससे लाभ मिलने वाला है। तो आपको करना क्या है? वात, पित्त और कफ इस सिद्धांत को अच्छे से समझना है। फिर गुरुवर उस व्यक्ति से कहते हैं कि पहले सिद्धांत को में आप यह समझो, हमारे शरीर की प्रकृति कैसी है, प्रकृति के लक्षण क्या होते हैं, असंतुलित है तो उसे कैसे संतुलित किया जा सकता है। फिर वो गुरुवर बोले, सबसे पहले तुम्हें यह समझना चाहिए कि वात प्रकृति की स्थिति में आपके बालों पर, आपकी आँखों पर और आपकी त्वचा पर प्रभाव पड़ता है। आपके बाल रूखे होने शुरू हो जाते हैं और झड़ने लगते हैं, और जब आपके बाल झड़ने लगते हैं तो आप कई तेलों का प्रयोग करते हैं, विभिन्न प्रकार की औषधियों का प्रयोग करते हैं, लेकिन तब भी लाभ नहीं हो रहा हो तो समझ जाना चाहिए कि आपका वात प्रकोपित है, हो रहा है। वात में आपकी समस्या है, आंखों की रोशनी कम होने लगती है, त्वचा जो है आपकी रूखी हो, होनी शुरू हो जाती है, सूखी हो जाती है और त्वचा से चेहरे की झुर्रियाँ पड़ने लगती है। यह सब वात का ही प्रभाव होता है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप समझें कि आपको वात रोग का प्रभाव है। वात आपके शरीर में संतुलित हो, असंतुलित हो रहा है। अगर आपको जोड़ों में दर्द होता है, कमर में अकारण ही दर्द हो जाता है, तो यह सब वात का प्रभाव के कारण ही हो रहा है। और भूख इन लोगों को अच्छी लगती है, सामान्य लगती है, बहुत अधिक नहीं, बहुत कम नहीं। लेकिन इन लोगों को गैस की समस्या, पेट जैसे फूला फूला अनुभव होना और डकारें आना, ऐसी परिस्थितियां इनको बनती है और अधोमार्ग में वायु को निष्कासन ज़्यादा होता है, इस प्रकार की स्थिति बनती है। और साथ साथ कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज की समस्या इनको रहती है, क्योंकि वात जो है वह मल को सुखाती, सुखा देती है। वात का जो मुख्य स्थान होता है वो आपके आंतों में होती है और ये यहाँ पर मल का सुखाकर कॉन्स्टिपेशन की समस्या खड़ा करती है। तो अगर आपको भी बार बार कॉन्स्टिपेशन की समस्या रहती है, मल ठीक से निष्कासित नहीं हो पाता है, तो आप यह समझ लेना कि आपके शरीर में वात का प्रभाव बढ़ा हुआ है। यह सुनकर वह व्यक्ति बोला, गुरुदेव आपने ठीक कहा है। ये जो आपने अभी कई प्रकार के लक्षण बताए हैं, उनमें से कई तरह के लक्षण आधे से ज़्यादा ऐसा लगता है कि वह मेरे में भी है।
तभी गुरुवर कहते हैं तो ठीक है तो अब तुम यह समझो कि मन की स्थिति कैसी रहेगी तो यह मन चंचल रहेगा, एक जगह ठहरेगा नहीं, मन बार बार अलग अलग स्थानों पर जाएगा। अगर वह ध्यान का अभ्यास करे और अपने काम में एकाग्र रहने की कोशिश करे तो कोशिश करना मुश्किल होगा, ध्यान बहुत ज़्यादा भटकेगा, यह बात का प्रभाव होता है। फिर गुरुदेव व्यक्ति से बोले, अब मैं तुमको यह बताता हूँ कि आप बात प्रकोपित हैं तो आप किन किन चीज़ों का प्रयोग करके ठीक कर सकते हैं। तो आपको मुख्य रूप से बासी भोजन और भारी भोजन का त्याग करना है। जब आप ज़्यादा मात्रा में भोजन कर लेते हैं तो आपके पेट का दबाव बनता है, भोजन सड़ता है और वहाँ से बात बनना शुरू हो जाता है और जो आपकी पाचन शक्ति को भी मध्यम हो जाती है, वो भी तेज नहीं होती है। ऐसा नहीं होता है कि वह कुछ भी पचा लेगा, तो आपको भारी भोजन नहीं करना, वरिष्ठ भो, गरिष्ठ भोजन नहीं करना है, हल्का सुपाच्य और संतुलित भोजन करना है। अब बात करते हैं विवाद को खत्म कर कैसे किया जा सकता है। इसमें आपको गाय के घी का प्रयोग करना है। अब आप गाय के घी का प्रयोग करते हैं तो इससे आपके वात का प्रभाव कम होता है और साथ ही साथ आप तिल का तेल का भी प्रयोग करें। तिल का तेल आप भोजन में प्रयोग कर सकते हैं। तिल का तेल आपके शरीर में मालिश करते हैं तो वो भी अत्यंत लाभकारी होता है। और जब आप तिल के तेल का रात्रि में सोने से पहले एक चम्मच मात्रा में लेते हैं तो वह कॉन्स्टिपेशन के लिए भी अच्छा है और आपके वात के प्रभाव को शांत करने के लिए भी अच्छा है। व्यायाम इसमें कितना करना है तो आपको बहुत ज़्यादा व्यायाम नहीं करना है। अगर आप हल्का व्यायाम करते हैं तो वात की स्थिति में आपको ज़रूर लाभ में होगा। अब आगे बढ़ते हैं। अगर किसी के किसी के लक्षण को हो कि कैसे संतुलन करते हैं, क्या करना है, तो पित्त के लक्षण में बाल सफ़ेद होते हैं। वात की स्थिति में बाल झड़ते हैं तो पित्त की स्थिति में बाल सफ़ेद होते हैं। बाल अगर आपके सफ़ेद हो रहे हैं तो समझ जाइए कि पित्त का प्रभाव आप में बढ़ा हुआ है। चेहरे पर कील मुहासे, फोड़े फुंसी की समस्या, पिंपल्स की समस्या इन लोगों में ज़्यादा रहती है। साथ ही जो लोग ये लोग भोजन करते हैं, अगर उसमें मिर्च मसाले वाली सब्जी ज़्यादा होगी तो ये और भी अत्यधिक नुकसान पहुंचाता है। इसलिए इन लोगों को मिर्च मसालों का त्याग करना है। फास्ट फूड, जंक फूड, बहुत ज़्यादा तेल में तली भुनी चीज़ें का त्याग करना होता है। अगर आप अच्छा सुपाच्य भोजन करते हैं तो आपको इससे लाभ होगा।
अगर आपको ऐसे अगर आपको एसिड बहुत बनता है, खट्टी डकारें आती है और कब्ज भी बहुत ज़्यादा समस्या होती है तो ऐसा समझे कि आपका पित्त प्रकोपित है। पित्त की समस्या में पाचन का विकार हो सकता है। तो ऐसे में ना आपको सबसे पहले ध्यान देना होगा, आहार में आपको अपने आहार का ध्यान रखना होगा। आपको ऐसे अधिक चीज़ों का प्रयोग कम करना होगा और अल्काइन यानी सरिया चीज़ों का प्रयोग आपको ज़्यादा करना होगा। अगर आपको एसिडिक चीज़ें ज़्यादा खाएँगे तो आपके शरीर में जो पित्त बढ़ा हुआ है वह और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिससे समस्या और बढ़ेगी। अगर आप एसिडिक चीज़ों का जगह चीज़ों को ज़्यादा खाएँगे, जैसे कि हरी सब्जियाँ, फल, फूल आपको ज़्यादा खाना है। नारियल का पानी पीते हैं, जूस पीते हैं, पेठे का जूस पीते हैं, लौकी का जूस पीते हैं, अगर आप ऐसी चीज़ों का सेवन करते हैं तो आपके जो पेट में की समस्या है वह बहुत जल्द ठीक होना शुरू हो जाएगा। अगर आपको शुगर की समस्या हो तो वह भी ठीक होना शुरू हो जाएगी। इस समस्या से आपको एसिडिक डाइट को कम करना है और डाइट को बढ़ाना है। जो चीज़ें हैं उनको कम करते जाना है। इन लोगों की जो मानसिक स्थिति होती है ज़्यादा क्रोध वाली होती है, गुस्से वाली, अस्थिर होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा छोटी सी छोटी चीज़ों में भी बहुत ज़्यादा रिएक्ट करते हैं, तो यह उनकी मानसिक स्थिति को दर्शाता है। तो अगर इस प्रकार की आपकी मानसिक स्थिति बनी हुई है तो समझे कि पित्त प्रकृति का यह प्रभाव होता है। और फिर गुरुदेव बोले कि इस प्रकृति को ठीक कैसे किया जाए, तो इसका सीधा सा उपाय है गाय का मक्खन। अगर आप गाय का मक्खन का प्रयोग करते हैं तो इसमें बहुत अच्छा होता है। गाय के घी का मक्खन का मिश्री मिलाकर इसका प्रयोग करने से आपको बहुत फायदा होता है और साथ ही इसमें अधिक फल सब्जियों का प्रयोग करना आवश्यक होता है। व्यायाम में आप समझे कि कुंजन क्रिया जो है वह बहुत अच्छी रहती है, यानी कि आपको पर्याप्त मात्रा में तीन से चार गिलास गुनगुना नमकीन पानी टीके, उसके बाद आप उंगली को मुंह में अंदर डालकर कुल्ला करते हैं तो पानी बाहर आता है और जो यह जो क्रिया है वो पित्त की अवस्था को बहुत कम करती है। ऐसे लोगों को ध्यान का अभ्यास और योग अभ्यास भी करना चाहिए, इससे भी मन शांत होता है और गुस्सा कम होता है। मानसिक स्थिति जब शांत होती है तो पाचन पर भी उसका अच्छा प्रभाव पड़ता है और आपके जो अल्सर जैसी समस्या है कितना बढ़ रहा है, तो ऐसे में मानसिक समस्या इसे कम करने में आपकी मदद करती है। अब बात करते हैं कफ प्रकृति में क्या लक्षण दिखाई देते हैं। कफ प्रकृति में एक अच्छी प्रकृति माना जाता है। इसमें त्वचा बहुत अच्छी रहती है। इसमें आपकी त्वचा, आपकी आंखें और आपके बाल सब अच्छा रहता है। आपका पाचन भी ठीक रहता है। बहुत ज़्यादा भूख नहीं लगेगी, लेकिन सम, समान भूख लगेगी। लेकिन आप यह समझें, जो आपकी कफ प्रकृति है उसमें आप जो कुछ भी खाएंगे उससे आपका वजन बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। आप में ओबेसिटी यानी मोटापे की समस्या रहने वाली है, जो म्यूटेशन है यानी बलगम को बढ़ाता है। खांसी जुकाम की समस्या रहती है। ओबेसिटी के कारण होने वाली जो भी बीमारियां हैं जैसे कि डायबिटीज़ इत्यादि की दिक्कत प्रधानता में रहती है। यहाँ कफ प्रकृति के व्यक्तियों में अधिक रहती है। ऐसे व्यक्ति अगर अपने आप को सक्रिय रखते हैं, अच्छी जीवन शैली को अपनाते हैं तो फिर ठीक है, लेकिन अगर वह निष्क्रिय हो जाते हैं, मतलब कोई काम नहीं करते हैं, तो शारीरिक मेहनत नहीं करते हैं, शारीरिक रूप से एक्टिव नहीं रहते हैं, तो ऐसी स्थिति में कफ प्रकृति जो बनती है उसमें जो मानसिक स्थिति होती है वो व्यक्ति की शांत होती है, मिलनसार स्वभाव होता है, यह संतुलित मस्तिष्क के साथ रहते हैं। इसमें तमोगुण से ऊपर उठना जरूरी होता है और इसके लिए सक्रिय रहना जरूरी होता है। इसमें घी का, तेल का या फैट वाली चीज़ों का उपयोग करना निषेध होता है। इन लोगों को यह सब चीज़ें ग्रहण नहीं करनी चाहिए होती है, क्योंकि इससे और ज़्यादा फैट बढ़ने लगता है। अगर आप फैट वाली चीज़ें लेंगे तो इससे आपके नुकसान देखने को मिलेंगे। जो फैट है, मोटापा है, वो इसमें बढ़ता है, तो जो आपका मांस है इसे ठीक करने के लिए आप 100 इलायची, हल्दी, चीनी का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप इस प्रकार की चीज़ों का प्रयोग करते हैं तो इसका संतुलन होता है। व्यायाम की बात करें तो कफ प्रकृति के व्यक्तियों को पूर्ण शक्ति व्यायाम करना चाहिए, अधिक व्यायाम करना चाहिए। ऐसा व्यायाम करना चाहिए जिससे कि उनके शरीर में पसीना निकले, जिससे कि उन्हें थकान का अनुभव हो। ऐसा व्यायाम कर उनके लिए उपयोगी रहेगा। साथ ही साथ इनके लिए उपवास बहुत अच्छा रहेगा।
हफ्ते में एक दिन उपवास तो कफ प्रकृति के लोगों को करना चाहिए। अधिक पूर्ण व्यायाम यानी कि अच्छा व्यायाम और इसके साथ ही अगर यह उपवास करते हैं तो इससे उन्हें बहुत अच्छे लाभ मिलते हैं। तो इस तरह की स्थितियों में आप अपने लक्षणों को देख सकते हैं, मिला सकते हैं कि आपके मानसिक और शारीरिक लक्षण किस तरह के मेल खाते हैं। तो अगर आपको लगता है कि दो तरह से मेल खाते हैं तो आप समझें कि दो प्रकृति के योग भी आपको एक प्रकृति बनाता है, यानी कि आपको हो सकता है कब हो सकता है, बात कब हो सकता है, इस प्रकार से भी प्रकृति या बन सकती है। तो आपको इस पर ध्यान देना और उस प्रकृति के अनुसार आपको अपना आहार लेना है और आपको जो भी चीज़ें निषेध है बताई है उन चीज़ों का त्याग करना है और जो चीज़ें आपको लेने के लिए कही गई है वह चीज़ें आपको ज़रूर लेनी है। यदि इस प्रकार से आप करते हैं तो आप निश्चित रूप से बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। उसके बाद उस व्यक्ति को सभी बीमारियों की जड़ समझ में आ गई थी और साथ ही उसे अपनी सभी बीमारियों को ठीक करने का उपाय भी मिल गए थे। और अब उस व्यक्ति ने गुरुदेव को धन्यवाद दिया और उस जीवन शैली को अपने जीवन में लागू किया, करने का प्रण ले लिया और गुरुदेव से आज्ञा ली और वहाँ से चला गया। तो दोस्त तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको इस कहानी से एक अच्छी सीख मिली होगी। ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि।